सिल्पिस कीचन में आपका स्वागत है मैं हूँ शिल्पी आज मैं आपके लिए लेक आई हूँ ब्रेकफास्ट की रेसिपी बहुत ही जटपड बनती है और बिना किसी जंजट के आप इसे जल्दी सुबह ब्रेकफास्ट में बना सकते हो और बच्चों के टिफिल में भी दे स्वादी होती है जल्दी से शुरू करते हैं हम यह रेसिपी मैंने यहां बेसन लिया है मैंने यहां चार से पांच चमच बेशन लिया है अब इसमें biological लाल मिर्च का पॉड़ार डालेंगे आप चाहो तो इसमें हरी मिर्च भी ढल सकते हो और साथ में हम यहां पे हल्दी प रहले उसके बाद हम पानी डाल कर इसका अच्छी तरह से इसका बैटर त्यार कर लेंगे गारा गोहल जिस तरह से आप ब्रेट पकॉरा का गूल बनाते हो उसी तरह का गारा गोहल हमें चाहिए लंज फ्री साथ में हम इसमें आधा चमच नीबू का रस्ट डालेंगे ताकि यह चटपटा बने देखिए इस तरह से गारा बटर चाहिए हमें देखिए मारा रेडी है बेटर यहां मैंने नॉन स्टिक तबा लिया है इसमें हम घी डाल देंगे घी से ग्रीस कर देंगे चाहिए तो आप यहां पर बटर भी यूज कर सकते हो या सिंपल ओयल अब यहां पर जो मैंने बैसन का घूल बनाया है इसमें हम ब्रेट को डिप क देंगे और गैस का फ्लेम यहां पर हम मेडियम टू लो रखेंगे क्योंकि बेसन है यह थोड़ा सा कुक होने में टाइम लगता है तो फ्लेम का खास देहां रखे अब इस पर हम बारी कटेवे प्यास डालेंगे आप चाहो तो अपनी मन पसंद सब्जिया भी इसमें डाल स फॉसर ट्विस्क दे रही हूं यहां पर मैं अनार के दाने ले रही हूं यह भी डाल देंगे दोनों ब्रेट पर और इसे इस पर चुला की मदद से हम प्रेस कर देंगे ताकि जब मैं इसे पल्टू तो यह बाहर ना निकले यह देखिए अच्छी तरह से प्रेस कर दिया ह है मैंने और इसे अच्छी तरह से हम कुख होने देंगे अब इस पर हम सीजनिंग ले रही हूं मैं और परपस अगर आपके पास सीजनिंग नहीं है तो यहां पर आप गोलमिर्श का पॉड़र और जीरा पॉड़र भी यूज़ कर सकते हो थोरा से ब्रेट के ऊपर भी हम गी डाल देंगे ताकि जब मैं इसे पल्टू तो यह अच्छी तरह से खुख हो अब इसके ऊपर से हम चाट मसाला भी डाल देंगे यह देख्यव यह कितनी अच्छी तरह से可uk हो रहा है, अब इसके उपर से हम पनीर डालेंगे ग्रेट कीवे पनीर है जो मैंने घर में बनाए है, इसके उपर से हम ग्रेट करके डाल देंगे आप चाहो तो यहाँ पे चीज भी डाल सकते हो चीज का फ्लेवर और भी अच्छा आता है अगर बच्चे के लिए बना रहे हैं तो बच्चे चीज बहुत ही पसंद करते हैं इस तरह से आप देख फास्ट में इंस्टेंट से बना कर दे सकते हो बहुत ही टेस्ट्री लगती है जट पर बन जाती है अब इसे हम दूसरी तरह पलटेंगे इसे हम सब्धानी पुर्वक इसे पलट देंगे यह देखिए कितना खुबसुरा सा कलर आया है दोनों तरब से भी हम कुक कर लेंगे बुसरी तरब भी अच्छी तरह से कुक हो चुक है अब इससे हम फोल्ड कर देंगे इसे 20 से हम ब्रेक नहीं करेंगे इस तरह से फोल्ड कर दें ये लिजे हमारा बन कर तयार है ब्रेकफास्ट रेसिपी बिल्कुल इंस्टन्ट है यह इसे में प्लेट में सर्फ करते हैं इसे हम मैं काट कर दिखाती हूं एक खाने में बहुत टेस्टी लगती है आप इसे कर जरूर ट्राइ करें और बच्चों के ट्रिफिन में दे यह बच्चे प्रेम से खाएंगे रोटीन से भरपूर और सेहर से भरपूर यह सैन्विच जरूर खाएं इसके उपर से थुरह से हम पनीर यह चीज ग्रेट कर देंगे और थोड़े से अनार के दाने से सजा के देंगे मैं हमेशा नई रेसिपी लेकि आती हूं जरूर सब् यह दिखिए हमारा टेस्टी सा सैंविच बन कर तयार है फिर मिलता है नेक्स्ट एपिसोड में एक नई रेसिपी के साथ थैंक यू